तो hi friends, Amazon associate account बनाते टाइम आपके सामने ये समस्या आ रही है कि captcha कोड आप डाल रहे हैं और captcha कोड ले नहीं रहा है। आपने सारे प्रयास कर लिए लेकिन नहीं हो पा रहा है। तो हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि कैसे इसे कर सकते हैं। सबसे पहले आपको थ्री डॉट पर जाकर, अगर आप मोबाइल में हैं तो मोबाइल पर डेस्कटॉप मोड करके इस सेटिंग को कर सकते हैं। सेटिंग में जाइएगा, सेटिंग में क्लिक करने के बाद में आपके सामने इसकी जो सेटिंग है वो खुल जाएगी और आपको ऊपर की तरफ सर्च सेटिंग के अंदर जाकर यहाँ पर सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। सर्च सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर कैशे लिखना है। कैशे सर्च करने के बाद में यहाँ पर क्लिक, क्लियर ब्राउजिंग डाटा का जो ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहा है वहाँ पर जाना है और इसे क्लिक करना है। यहाँ पर चाहे तो आप केवल कैशे को ही कर सकते हैं या फिर सारी चीज़ों को क्लियर डाटा कर दीजिए ताकि हिस्ट्री विस्ट्री सब चीज़ें और, अ, जो एरर है वो हट जाएंगी और फिर आप जाकर फिर से यहाँ पर ट्राई कीजिए। हो सकता है यहाँ पर इस पेज को रिफ़्रेश करने के लिए हमें प्रीवियस में जाना पड़ रहा है, हो सकता है आप सेम पेज पर रिफ़्रेश कर पा रहे हो। हम करेंगे फिर से लॉगिन और आप लोगों को बताएंगे क्या ये काम करता है या नहीं। दोस्तों देखेंगे यहाँ पर सारी चीज़ें फिर से खुली है। यहाँ पर हम यूएस के नहीं है तो यहाँ पर नो करेंगे और आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका जो link है वो यहाँ पर पेस्ट करना है। यहाँ पर अपना जो वेबसाइट या कोई भी टेलीग्राम का आपका जो link है वो यहाँ पर डालना है। व्हाट्सएप का link भी यहाँ पर डाल सकते हैं कुल मिलाकर। और फिर करेंगे हम नेक्स्ट और फिर बताते हैं कि वो पेज पर captcha कोड का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होता है या नहीं। तो यहाँ हम इस आईडी को डाल देते हैं और फिर करेंगे नेक्स्ट। तो चलिए हमने link को डाल दिया है, नेक्स्ट करते हैं और इसे कॉपी कर लीजिए, इसको आगे भी डालना पड़ेगा और इसे कर दिया नेक्स्ट। अब आप देखेंगे यहाँ पर सारी डिटेल वापस भरनी है हमको, जिसमें एसोसिएट स्टोर आईडी डालनी है और फिर यहाँ पर link डालना है और यहाँ हम सोशल मीडिया पेज ग्रुप्स के लिए करते हैं, यहाँ कर देते हैं ऑनलाइन सर्च या जो भी अमेज़ोन साइट। इसके बाद हम वापस इस captcha को डालते हैं, क्या ये काम करता है या नहीं करता है। तो हम करेंगे एक्सेप्ट और करेंगे नेक्स्ट। तो दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेशन, आप भी इस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।